जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आज के टाइम में social media एक ऐसा टूल बन चुका है जहां से यदि आप एक इन्फ्लुएंसर हैं तो आप अपने लोगों से कनेक्ट कर सकते हैं। पिछले कुछ समय से जिस तरीके से Kashmir Files को लेकर जिक्र हो रहा है बार बार, इसमें anupam kher ने इस प्रकार की परफॉर्मेंस दी है, उसने काफ़ी लोगों को टच किया है। साथ ही साथ जो इस मूवी में पूरा दिखाया गया है कि भारत के इतिहास में काला अध्याय ऐसा भी छुपा हुआ है, उसको भी जिस तरीके से anupam kher ने जीवंत करके दिखाया है, वो वाकई में लोगों के दिल के काफ़ी करीब पहुंच गया। ऐसे में Public anupam kher को बिल्कुल सराखों पर बिठा के रखी थी। ऐसे में उनके एक Tweet सामने आया, जिस Tweet के ऊपर उनको दोनों ही तरफ के लोगों ने काफ़ी काफ़ी भला बुरा कहा। दरअसल उन्होंने Ramzaan मुबारक लिख करके हुए एक Tweet किया कि Ramzaan Mubarak to all, love peace and prayers always. अब इसके ऊपर कई लोग उनकी शाबाशी भी दे रहे हैं कि हाँ चलो ये तुमने बहुत अच्छा किया, और कई लोग उनको हिपोक्रेट भी कह रहे हैं कि भाई तुमने आखिर ऐसा कैसे कह दिया। कई सारे ट्वीट्स जो Public के निकल कर सामने आए, हम इन ट्वीट्स की तरफ ज़रा देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि भाई लोगों की मानसिकता असल में anupam kher को लेकर इस समय क्या हो रही है। धीरेन्द्र ने Tweet करते हुए लिखा कि आपके जैसे ही कश्मीरी पंडितों के कारण मुस्लिमों ने भगाया, जिसके खून में सेक्युलर का कीड़ा बहता है। अब लगता है कि आप लोगों के साथ गलत नहीं हुआ, आप सेक्युलर धर्म निभाओ और वो अपना किताबी धर्म निभाएंगे। फिर रोते क्यों फिरते हो कि शांति और प्यार का पैगाम वालों ने हमारे परिवार को मार दिया। राजेश लिखते हैं, ये तो anupam kher के भेस में अमानुल्लाह खान निकले। ये यही वजह है कि आप जैसे दोगले पंडितों से ही हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन अन्याय से आज तक पीड़ित हैं। आप पर्दे पर नकाब पहन, नकाब पहन के पुष्करनाथ भले बन सकते हो, पर वास्तव में आप किसी खान से कम नहीं हो। भाई सभी को अपना अपना काम चलाना है। फिरोज़ लिखते हैं कि लव पीस आप जैसे लोगों के मुंह से अच्छा नहीं लगता। इतिहास जब लिखा जाएगा तो आप जैसे लोगों का नाम देश को तोड़ने में लिखा जाएगा, नफरत फैलाने में लिखा जाएगा, क्योंकि वक्त कभी एक जैसा नहीं होता। कल कोई था, आज कोई है, कल कोई और रहेगा। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये भारत के समय की सरकार के बारे में बात कर रहे हैं। एम ज़करिया लिखते हैं कि आपको शर्म नहीं आती, किस मुंह से मुबारक कह रहे हो? पूरे देश में झूठी कहानी सुनाकर हिंदू मुस्लिम में भाईचारा खत्म करके मुबारकबाद कहते हो। अनुपम शर्म करो, झूठी कहानी है भाई, मुझे तो कहीं से कहीं तक भी Kashmir Files झूठी कहानी नहीं लगी। आदिल आजमी लिखते हैं इसके ऊपर कि मेरे सभी भाइयों को Ramzaan मुबारक, क्या हमारा देश ऐसे ही आगे बढ़ेगा? अगर ये लोग सोचते हैं कि मुसलमानों को डरा धमकाकर या और जय श्री राम के नारे लगवा कर उनको डरा लेंगे तो उनकी गंदी सोच है। हम सिर्फ अल्लाह से डरने वाले हैं और किसी कौम से नहीं डरते। तुम लोग अपनी सोच बदलो। जय हिंद। अच्छा, सब कुछ कह के पता नहीं क्या कुछ कह गए, निन्यानवे चूहे खा के बिल्ली हज को चली टाइप हो गया। हरविंदर कौर लिखते हैं, entertainment entertainment entertainment, just saying wow for your amazing tweet Anupam. Kangana Ranaut को राष्ट्र धर्म निभाने के लिए पद्म भूषण मिल गया, लेकिन आपको तो भारत रत्न मिलना ही चाहिए। आप जैसे विदूषक आजकल कम ही देखने को मिलते हैं। मनविंदर ने इसके ऊपर जा-, जवाब दिया है कि भाई साहब को राज्यसभा की सीट चाहिए ऐसा लगता है।
नुरेज आलम लिखते हैं कि अगर Ramzaan आपकी फिल्म आने से पहले आई होती तो आप ऐसे मुबारकबाद देते तो आपकी फिल्म फ्लॉप हो जाती। भक्त है ना, इन्हें हजम नहीं होगा। अच्छा, भाषा लिखते हैं कि जैसे आपको था Kashmir Files हजम नहीं हो रही, वैसे ही हर बात पे कुछ ना कुछ नेगेटिव ही। सही बात है, मूवी की कहानी इन लोगों से हजम नहीं हो रही। हर्षित आज़ाद लिखते हैं कि मैं आज ही समझ पाया हूँ कि सौ खूके चूहे खाकर बिल्ली हज को चली करने का असली मतलब क्या होता है। anupam kher ने बीज बोया नफरत का और फल चाहिए प्रेम का, कैसे संभव है मित्रों? आज नफरत बीज से तैयार नफरत का खुद शिकार हो गया anupam kher. इसके ऊपर शिवम ने Tweet करते हुए लिखा कि मुझे लगा तुम्हारी आंख खुल गई, पर नहीं, तुम जैसे सेक्युलरों के साथ ऐसा ही होना चाहिए। तुम लोग तो Ramzaan मुबारक बोलते हो, पर क्या किसी खान गैंग ने या किसी मुस्लिम सेलिब्रिटी या हिंदू या नेता ने हिंदू नववर्ष नवरात्रि की शुभकामनाएं दी? इसके आगे पृथ्वी लिखते हैं कि सर ये सेक्युलरिज्म अगर अब भी आप दिखाओगे तो भरोसा उठ जाएगा लोगों का। इन्हीं लोगों ने आप लोगों को मारकर भगाया था, आप पूरे देश को बर्बाद कर रहे हैं, आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया था। धीरज लिखते हैं इसके ऊपर, ये क्या कश्मीरी पंडितों पर मूवी बनाकर पैसे कमाते हो और जब फ़ायदा हो जाता है तो Ramzaan मुबारक देते हो, हद है। जाहिर सी बात है लोगों को यहाँ पर हिपोक्रेसी ही दिख रही है। आचार्य प्रशांत लिखते हैं कि जिसमें अभिनय करने की कला है वो इस कला का प्रयोग मात्र कैमरे पर ही नहीं व्यक्तिगत जीवन में भी करता है, इसलिए ऐसे लोगों के आंसुओं को मैंने कभी भी गंभीरता से नहीं लिया, इसलिए इनको बस पर्दे तक ही भाव देना चाहिए, व्यक्तिगत जीवन में इन भांडों को घास भी नहीं डालना। हरीश वर्मा ने इसके ऊपर लिखा है कि सत्य कहा आचार्य वीर। राकेश भारत लिखते हैं कि अजीब दोगले हो तुम, अपने बाप को आतंकवादियों से खोया है, उसके बाद Ramzaan मुबारक कह रहे हो, इसको शांति और किसकी बात कह रहे हो कि इस देश का नुकसान आतंकियों से कम तुम जैसे दोगले लोगों से ज़्यादा हुआ है। एक स्टैंड तय करो और उसके ऊपर खड़े रहो। इसी के ऊपर कृष्ण सावंत लिखते हैं ये एक्टर है, इनकी यही औकात है। इसके बाद पाकिस्तान अनटोल्ड ने यहाँ पे सलमान नियाजी का एक Tweet के ऊपर लिखा है कि भाईचारा, जिसमें कि सलमान नियाजी ने anupam kher को लिखा था कि कावर्ड, हिपोक्रेट, नीच, Islamophobic, bigot, hate monger, get lost. Salman Nizami को अगर आप नहीं जानते हैं थोड़ा जाके सर्च करिएगा इनके बारे में। इंडियन आदित्य लिखते हैं किसने कहा था मुबारकबाद देने को, ऐसा ही होता है जब फालतू का सेक्युलरिज्म बनते हो, मतलब जो लताड़ पड़ी उसके ऊपर ये कह रहे हैं। रंजन लिखते हैं जिसने इसकी पोल खोली वही इसको मुबारकबाद दे रहा है, गुस्सा आना जायज़ है। तो इस तरह के कुछ ट्वीट्स हैं जो कि anupam kher के लिए निकल कर सामने हैं। ट्वीट्स में साफ तौर पर समझ में आ रहा है कि Public को उनका Ramzaan मुबारक कितना मुबारकबाद लगा है। खैर, मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।